शाम के टाइम हल्की फुल्की भूख के लिए समझ में नहीं आता कि क्या बनाए जो बच्चों को भी पसंद आए और बड़े भी खुश होकर खाएं। तो आज मैं लेकर आई हूँ एक ही बैटर से बनने वाली दो रेसिपी जो बच्चों को भी पसंद आने वाली है और साथ में बड़ों को ही। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ पर बाउल में मैंने तीन से चार उबले हुए आलू हैं वो ले लिए हैं। एक इसके अंदर हम हरी मिर्च डालेंगे बारीक कटी हुई, और थोड़ा सा मैंने इसके अंदर डाला है बारीक कटा हुआ हरा धनिया। एक चौथाई चम्मच हम इसमें डालेंगे काली मिर्च और एक चौथाई चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ किचन किंग पाउडर। और अब मैंने इसके अंदर नमक डाला है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। जो ये हम स्टफिंग बना रहे हैं आलू की, ये हमें बहुत लाइट बनानी है जो बच्चे भी आराम से खा सकें। स्पाइसेस इसके अंदर हमें बिल्कुल भी ऐड नहीं करने। अब हमें बनाना है बैटर। बैटर के लिए मैंने एक बड़ी प्याज ले ली थी, उसको पतला पतला लंबा कट कर लिया था जैसे हम नॉर्मली घर में कट करते हैं। आधी कटोरी मैंने इसमें डाला है चावल का आटा, आधी कटोरी मैंने इसके अंदर डाला है बेसन। अब इसके अंदर मैंने बची हुई जो मिर्च थी हरी कटी हुई बारीक आधी वो डाल दी है। बचा हुआ मैंने इसके अंदर हरा धनिया डाल दिया है। आधी चम्मच मैंने इसके अंदर लाल मिर्च डाली है। एक चौथाई चम्मच मैंने इसमें डाली है हल्दी और आधी चम्मच मैंने इसमें डाला है अजवाइन। और अब मैंने इसमें डाला है नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, और इसको अब हमें मिक्स कर लेना है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है जिसमें इसमें लम्स ना पड़े। और जैसे पकौड़ों का बैटर होता है बिल्कुल उसी तरीके की कंसिस्टेंसी में हमें ये बैटर रेडी करना है। तो बैटर आप देखेंगे हमारा यहाँ पर हो चुका है रेडी। यहाँ पर मैंने ले ली है bread, तो दो बेले मैंने bread ली हैं और उसके साइड से जो bread के एजेस हैं उनको मैंने अच्छे से कट कर लिया है। साइड के जो हमारे एजेस निकल रहे हैं bread के, उनको हमें वेस्ट नहीं करना है, उनको हम यूज़ करेंगे। तो एक एक करके हमने पहले दो bread थी उसके साइड्स के एजेस हमने कट कर लिए थे। अब ये जो दो bread है उनके भी हम कट कर लेंगे। आप चाहें तो एक साथ चार पांच bread का कर सकते हैं, बट चार पांच में कट करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पर मैंने कट कर लिया है। अब जो ये बची हुई bread है इनको हम फेंकेंगे नहीं, इनका हम ब्रेड क्रम्ब बनाएंगे। तो यहाँ पर पहले मैंने ले ली है दो bread. फिर हमें एक ग्लास लेना है जिसके ऊपर से शेप मतलब मुड़े ना हो, सीधा हो, और उससे हमें गोल शेप में इसे कट कर लेना है। आप चाहें तो इसे कटोरी से भी कट कर सकते हैं और इसका जो bread का पार्ट बचा है उसको भी हम ब्रेड क्रम्ब में यूज़ कर लेंगे बाद में। तो यहाँ पर मैंने दोनों bread को अच्छे से बेलन से हल्का सा बेल लिया है। अब इसके ऊपर मैंने थोड़ी सी ग्रीन चटनी लगा दी है। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो ग्रीन चटनी ना लगाएं या ग्रीन चटनी के अंदर थोड़ा सा स्पाइसी कम रखें। फिर मैंने चीज़ स्लाइस लगा दी, उसके ऊपर bread लगा के उसको हाथों से काफ़ी अच्छे से प्रेस कर दिया। इसी तरह से हमें और bread है उनको भी रेडी कर लेना है। अब मैं दूसरा तरीका आपको बता रही हूँ। जो हमने चौकोर bread कट करी थी उसको भी हमें बेलन से बेल लेना है, उसको कोई शेप नहीं देनी है अभी। और दोनों bread के ऊपर हमें चटनी लगा देनी है। और अब हम इसके ऊपर लगा रहे हैं स्टफिंग।
वहाँ पर हमने स्टफिंग नहीं लगाई थी राउंड वाले में, यहाँ स्क्वायर वाले में हम आलू की स्टफिंग लगा रहे हैं और इसको भी दूसरी bread से रख के हाथ से अच्छे से प्रेस कर देना है। अब यहाँ पर इसे हमें ट्रायंगल शेप में कट कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने ट्रायंगल शेप में कट करा है, तो इसको मैंने दो बार कट कर दिया है। तो इससे हमारे चार ट्रायंगल शेप के पीसेस निकल कर आ गए हैं। अब एक एक करके हमें इसे डिप करना है बैटर के अंदर। तो यहाँ पर पहले जो हमारा चीज़ वाला है, जो बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है, वो मैंने फ्राई कर लिया था। और फ्राई करने के बाद इसको अलट पलट कर एक एक करके सेक लेना है। आप चाहें तो एक साथ दो भी डाल सकते हो। तो मैंने यहाँ पर एक एक करके फ्राई करे हैं, क्योंकि मेरी बेटी को तो सबसे पहले यही राउंड वाले खाने थे। चीज़ थी ना, बच्चों को चीज़ का नाम सुनते ही बस मुंह में पानी आ जाता है। और अभी मैं आपको एक पीस कट करके दिखा देती हूँ कि चीज़ देखेंगे कितने अच्छे से अंदर इसमें बहुत अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो थोड़ा सा मैंने इसको बच्चों के लिए अट्रैक्टिव करने के लिए गार्निश कर दिया है और हल्का सा मैंने इसके ऊपर लिक्विड चीज़ कह लो या मेयोनीज़ कह लो वो लगा दिया है। हल्का सा इसके ऊपर हम केचप लगा देंगे और आप देखोगे कि कितना अच्छा लग रहा है ये। अब इसी तरह से हमें दूसरा जो हमने ट्रायंगल शेप में बनाया है उसको हमें बैटर के अंदर डिप करके दोनों तरफ से और कढ़ाई के अंदर डाल देना है फ्राई होने के लिए। तो इसको भी हमें डीप फ्राई कर लेना है अलट पलट के गोल्डन ब्राउन होने तक। तो इसको आप एक तरह से अनियन Bread पकौड़ा भी कह सकते हो, और चाहो तो इसके अंदर भी अगर आपको बच्चों के लिए करना है तो उसमें चीज़ स्लाइस लगा सकते हो। तो यहाँ पर मेरी दूसरी जो रेसिपी है वो भी रेडी हो गई है बन करके। तो मैंने आपको आज बताया एक बैटर से दो रेसिपी। वैसे तो इससे और भी मैं रेसिपी बना सकती थी, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए वीडियो बहुत लंबी हो जाती, इसीलिए मैंने इसकी दो ही रेसिपी आपको बनानी बताई है। तो वीडियो पसंद आई हो तो घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा और शाम की चाय के साथ फैमिली के साथ बैठकर ज़रूर खाइएगा इसे बना के। और वीडियो पसंद आने की बात है तो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, भर भर के ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.